जी सी फैक्स के फीप्त एपिसोड में आपका स्वागत है क्या आपको पता है कि असली दूद को कैसे पहचाना जाता है यूनिवर्स में सबसे रेयर चीच क्या है आइंस्टाइन की आखरी फोटो कैसी थी डॉक्टर ने फेंग बीमारी क्यों बनाया और एक ऐसा गाउं जहा 400 साल से बारिस नहीं हुई है इन सभी फैक्स को जानने के लिए वीडियो में आखरी तक जरूर बने रहे फैक्स नमबर वन मिल्क हमारी बाड़ी के लिए काफी ज़्यादा फायदे मन होती है लेकिन क्या हो अगर वह दूद नकली हो या फिर मिलावटी हो सिंपल सी बात है हम बिमार पढ़ सकते हैं तो अब बात यह है कि दूद को पहचाने कैसे की वह नकली है या आसली इसके लिए आपको थीन स्टेप्स जरूर फालो करने चाहिए सबसे पहला इस्टेप उसे स्मेल करो अगर उसमें से डिटर्जेंट जैसी स्मेल आती है तो अब वह सिंटेटिक मिल्क है दूसरा मिल्क स्टोर करने पर कलर चेंज नहीं करता है और नकली मिल्क स्टोर करने पर वह हाड यलो कलर में चेंज हो जाता है तीसरा एक ग्लास से दूसरे ग्लास में टालो अगर उसे डालते समय एक लाइन बनाया जाते हैं मतलब वह प्योर मिल्क है और अगर पानी जैसे दिखे मिल्स आप समझ जाने की वह नकली दूद है अगर मैं आपसे यह पूछू की अर्थ में सबसे रेर चीच क्या है पेंड या डाइमंड तब आप यही कहेंगे डाइमंड लेकिन अगर मैं आपसे यह पूछू की यूनिवर्स में सबसे रेर चीच क्या है पेंड या डाइमंड तब इसका अंसर होगा पेंड क्यूंकि कहीं भी नहीं पाया जाता है इसलिए हमें पेड़ों की गदर करनी चाहिए और इसे लगाना भी चाहिए एक नूमर 3 क्या आपको पता है इस दुनिया में किसी दो इनसान का फिंगर प्रिंट एक जैसा नहीं होता वैसे ही स्पाइडर्स के नेट जो होता है वाध एक दूसरे से एक दम अलग होता है यानी कि उनका नेट एक प्रकार से उनके लिए फिंगर पैर्परिंट का काम करता है फैक नमबर 4 हर देश का अपना अपना रूल होता है पर क्या आपको पता है अमेरिका में एक ऐसा रूल है जिसे सुनकर कई लोग दुखी हो सकते है वह रूल है कि अमेरिका में संडे को दोपार 12 बजे से पहले कोई भी सराप नहीं पी सकता है और नहीं खरी सकता है अगर क के मल मेंन्स ओंट के एक अईसा जानवर है जो को कई दिनों तक जिंदर रह सकता है और मैं आपको बता दो कि जिराफ से कई गुना में तक piles यह सकता है हम सबने बचपन से ही यह सुना है कि डॉलर सबसे मजबूत केरेंसी है पर यह सच नहीं है असलियत में ऐसा भी कई केरेंसी है जो डॉलर से भी कई गुना जादा ही श्ट्रॉंग है जैसे की 40 डॉलर दिनार एक्सेक्टरा यहां के एक 40 डॉलर या एक दिनार इंडिया के 250 रुपीज के बराबर होता है फैक नमबर 7 यह बहुत इंट्रेस्टिंग फैक्ट है अर्थ पे एक दिन 24 गंटे का होता है लेकिन आपको यह बात जानकर सौक लगेगा कि मर्कुरी पे एक दिन 14-108 गंटे का होता है फैक नमबर 8 अगर आपको आपके चहरे पर ग्लो लाना है तो यह ट्रीक जरू ट्राइ करना आप जीज भी पानी से नहाते है उसमें आपको थोड़ा सा सौल्ट मिलाना है यानि की नमग डाल देना है क्यूंकि सौल्ट बाडी से सारे डेट सेल्स हटा देता है और आपके चहरे पर एक नेच्रल ग्रो लाता है फैक नमबर 9 क्या आपने कभी आंश्टाइन की आखरी फोटो देखी है अगर नहीं तो यह देखिये यह है आउश्टाइन की आखरी फोटो इसके बाद एक भी फोटो उन्होंने नहीं खीचवाई फैक नमबर 10 आपको यह पता होगा की माउस के उपर एक कर्सर होता है जिसकह डेंधना हमारे पॉइंटर उपर और नीचे होता है पर क्या आपको पता है इसकी मदद से हम अपने पॉइंटर को लेप और राइट कर सकते है इसके लिए हमको कीबोट के सीप्ट बटन को दबा कर कर्सर को रोल करना होगा एक नमबर 11 केलेमा नाम का एक विलेज है और वहाँ पंदरह सो एक से आज तक एक बुन भी बारिस नहीं हुई है यह 400 साल से भी जादा हो गया है लेकिन एक बुन भी पानी नहीं देखा गया है और अगर यह सच है तो यह इस प्लैनिट का सबसे ट्राइस् इस पूरे दुनिया में जितनी भी प्रकार के मचलिया पाई जाती है उनमें से ऐसी कोई भी मचली नहीं है जो समुद्र के अंदर अपने दोनों आग बंद कर सके बस सार्क ही एक ऐसी मचली है जो समुद्र के अंदर या फिर पानी के अंदर अपनी दोनों आग बंद कर सक सकती है तेरते समय और सोते समय भी यही एक मात्र मचली है जो अपनी आगबर कर सकती है है नमबर 13 आपको यह तो पता होगा कि 19 सेंचुरी में लड़कियों को ज्यादा सपोर्ट नहीं किया जाता था कोई भी चीज को लेकर हमेशा लड़कियों को पीछे कर दिया जाता था या फिर डरा दिया जाता था वैसे ही जब 19 सेंचुरी में लड़कियों को साइकल के प्रती क्रेज बढ़ा तब उसे भी खत्म करने के लिए लोगों ने बहुत प्रयास किया और डॉक्टर्स ने एक फेक बिमारी बताई जिसका नाम था दा साइकल फेस यानी कि साइकल चलाते समय या सीखते समय जो अजीब फेस गल्स बनाती है वो हमेशा के लिए उनके चेहरे में रह जाएगा तो इसे सुनने के बाद लड़कियों ने साइकल चलाना ही बन कर दिया था पैक नमबर 14 अर्थ में पानी के बाद जो सबसे जादे हिस्सा में फैला हुआ है वह कौन सी चीज है आप सोच रहे होंगे लेंड लेकिन ऐसा नहीं है लेंड के अलावा क्लाउट्स है क्योंकि हर वक्त अर्थ का जो 60% हिस्सा है वह क्लाउट्स से ढखा होता है और अर्थ में बस 21% लेंड है तो बेसिकली देखा जाए तो अर्थ में लेंड से जादा क्लाउट्स है फैक नमबर 15 साल 1960 यह साल था जब कलर टीवी का इन्वेंशन हुआ था और पूरी दुनिया में फैल गया था लेकिन क्या आपको पता है जब कलर टीवी नहीं था तब लोगों के सपने ब्लेक और वाइट हुआ करते थे और कलर फुल टीवी आने के बाद ही लोगों को कलर फुल ड्रीम आने लगे लेकिन अभी भी 10% लोग ऐसे है जिन्हें ब्लेक और वाइट ड्रीम आते है अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सस्क्राइब करना मत बूलना थैंक्स वार वाचिंग